जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं MP police constable exam 2023 की प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए mp GK के टॉप 50 क्वेश्चन, जो कि आप लोगों के एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध सांची का स्तूप स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को जल्दी से कमेंट करके बताना है और वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, मध्यप्रदेश राज्य में। सांची का जो स्तूप है यह मध्यप्रदेश राज्य के रायसेन जिले में स्थित है। सांची स्तूप का निर्माण मौर्य सम्राट अशोक के द्वारा करवाया गया था। तो ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया था? आंसर होगा सम्राट अशोक ने। यह मूलतः ईंटों से निर्मित संरचना थी। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि सांची स्तूप मूलतः किससे निर्मित संरचना? आंसर होगा ईंटों से, जिसमें भगवान बुद्ध के दो शिष्य महामोगलयान और सारिपुत्र के अवशेषों को रखा गया। यह क्वेश्चन पटवारी 2023 में पूछा गया था कि सांची के स्तूप में किनके अवशेष रखे गए, तो आपका आंसर होगा भगवान बुद्ध के दो शिष्य महामोगलयान और सारिपुत्र के अवशेष रखे गए हैं। सांची स्तूप रायसेन जिले के रायसेन जिले में बेतवा नदी के समीप स्थित है। इसे वर्ष उन्नीस सौ नवासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। तो यह भी आप लोग याद रखेंगे कि यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज, हेरिटेज सूची में कब शामिल किया, तो आपका आंसर होगा वर्ष उन्नीस सौ नवासी में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, वह प्रसिद्ध सितार वादक जिन्होंने संगीत की शिक्षा सतना के संगीतज्ञ महर से प्राप्त की। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि किन्होंने सतना के संगीतज्ञ महर से संगीत की शिक्षा प्राप्त की थी। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, पंडित रविशंकर ने। पंडित रविशंकर जो हैं यह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हैं। तो आपसे पूछा जाए कि ग्रैमी अवार्ड प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है, तब आपका आंसर होगा पंडित रविशंकर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, नर्मदा नदी की औसत लंबाई क्या है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसमें से राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, तेरह सौ किलोमीटर। नर्मदा नदी की जो औसत लंबाई है वह तेरह सौ किलोमीटर है। नर्मदा नदी का उद्गम अनूपपुर जिले के अमरकंटक से होता है। यह पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है और खंबात की खाड़ी अरब सागर में जाकर गिरती है। नर्मदा नदी की जो टोटल लंबाई है वह कितनी है अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा तेरह सौ बारह किलोमीटर। और मध्यप्रदेश में इसकी लंबाई कितनी है तब आपका आंसर होगा दस सतहत्तर किलोमीटर। ये काफी अच्छे से आप लोगों को याद रखना है। इसे मध्यप्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। मध्यप्रदेश सरकार ने वर्ष दो हज़ार सत्रह में नर्मदा को जीवित नदी का दर्जा प्रदान किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है, अर्जुन पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है कि जो अर्जुन पुरस्कार है यह किस लिए दिया जाता है।
तो दिए गए ऑप्शन में से राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार की स्थापना वर्ष 1961 में की गई थी और इसकी जो वर्तमान पुरस्कार राशि है वह 15 लाख है। जब इसकी स्टार्टिंग की गई थी 1961 में तो इसकी पुरस्कार राशि 5 लाख थी, परंतु इसे बढ़ाकर अब 15 लाख कर दिया गया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, घाटीगांव वन्य जीव अभ्यारण्य मध्यप्रदेश के किस जिले के पास स्थित है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट ग्वालियर। घाटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह ग्वालियर जिले में स्थित है। इसकी स्थापना वर्ष 1981 में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सोन चिड़ैया के संरक्षण के लिए की गई थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोग देखेंगे, पूछा जा रहा है आप लोगों से, पश्चिम मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आप लोगों से पूछा गया पश्चिम मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर जो होगा वह है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जबलपुर में। पश्चिम मध्य रेलवे जोन का जो मुख्यालय है यह जबलपुर में स्थित है। भारत में रेलवे का जनक जो है लॉर्ड डलहौजी को माना जाता है। अब आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है कि भारत में पहली बार ट्रेन कब और कहां से कहां तक चलाई गई थी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है, वह नदी जिसे भगवान शिव की पुत्री कहा जाता है कौन सी है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सी नदी है जिसे भगवान शिव की पुत्री कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, नर्मदा जो है वह नदी है जिसे भगवान शिव की पुत्री कहा जाता है। नर्मदा नदी को मध्यप्रदेश व गुजरात राज्य की जीवन रेखा भी कहा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा है, सांची पहाड़ी की चोटी पर असली पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। राइट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का option number three sir John Marshall ने। सांची पहाड़ी की चोटी पर असली पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना सर जॉन मार्शल ने की थी। और सांची के बारे में तो सारी जानकारियां मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि सांची का स्तूप कहाँ स्थित है, रायसेन जिले में स्थित है। निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा है, मेकल रेंज की अमरकंटक पहाड़ी से उत्पन्न होने वाली नदियों के नाम बताना आपको। आपको बताना है कि अमरकंटक से किन किन नदियों का उद्गम होता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, नर्मदा और सोन नदियां जो हैं यह अमरकंटक पहाड़ी से उत्पन्न होती हैं। तो आप लोगों से कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि अमरकंटक से उत्पन्न होने वाली दो नदियां कौन सी है, तब भी आपका आंसर क्या होगा, नर्मदा और सोन। नर्मदा नदी जो है यह पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है और खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है, और सोन नदी जो है यह पूर्व दिशा की ओर प्रवाहित होती है और गंगा में जाकर मिल जाती है। ठीक है, तो अगर पूछा जाए कि सोन किसकी सहायक नदी है तो आपका आंसर होगा गंगा की सहायक नदी है। यह गंगा में दाईं ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी गंगा की सहायक नदी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, एल्कलाइड कारखाना कहाँ स्थित है? क्या पूछा जा रहा है? एल्कलाइड कारखाना कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड, मध्यप्रदेश के नीमच जिले में एल्कलाइड कारखाना स्थित है। नीमच जिले का गठन मंदसौर जिले से अलग करके किया गया था। नीमच का मध्यप्रदेश में अफीम उत्पादन में मंदसौर जिले के बाद दूसरा स्थान है। यदि पूछा जाए कि प्रथम स्थान किसका है, तब आपका आंसर होगा मंदसौर का। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप लोग MP police constable exam 2023, MP SI exam 2023 और एमपी गवर्नमेंट के अन्य एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हाल ही में कंडक्ट कराई गई MP police कांस्टेबल एग्जाम 2022, साथ ही साथ आबकारी कांस्टेबल एग्जाम 2023 और पटवारी जो आपकी एग्जाम हुई है इसकी 2023 और साथ ही साथ फॉरेस्ट जेल प्रहरी सहायक जेल अधीक्षक एग्जाम 2023 और साथ ही ग्रुप फोर ग्रुप फोर जो अभी हाल ही में कंडक्ट कराई गई है दो चार दिन पहले, ग्रुप फोर एग्जाम की सभी शिफ्टों, group four assistant grade three exam की सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप इस नंबर पर, जो नंबर मैं आपको स्क्रीन पर दे रहा हूं, इस नंबर पर व्हाट्सअप करके भी हमसे आसानी से ये सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी। और हमने आप लोगों की प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए इन एग्जाम्स की पीडीएफ को सब्जेक्ट वाइज भी रेडी कर दिया है। जैसे आप देख पा रहे होंगे MP police कांस्टेबल एग्जाम की तीनों सब्जेक्ट, जो चार सब्जेक्ट है उनकी तीन पीडीएफ फाइल अलग अलग बना दी गई, जिससे आप सब्जेक्ट वाइज रेगुलर सारे क्वेश्चन एक साथ पढ़ सकें सभी शिफ्टों के। और पटवारी एग्जाम की भी सभी सत्तर शिफ्टों की पीडीएफ फाइल आप लोगों को सब्जेक्ट वाइज देखने को मिल जाएगी। आबकारी कांस्टेबल एग्जाम की पीडीएफ फाइल भी आपको देखने को मिल जाएगी और फॉरेस्ट एग्जाम की भी सभी सब्जेक्ट सब्जेक्ट की पीडीएफ फाइल आपको सब्जेक्ट वाइज देखने को मिल जाएगी, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। आप लोग यह सारी की सारी पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके, नहीं तो जो नंबर आप लोगों की स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है इस पर व्हाट्सअप करके भी हमसे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले कांस्टेबल और एसआई जैसे एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्यप्रदेश में नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो मध्यप्रदेश में नहीं है। करेक्ट आंसर आप लोगों का होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान जो है यह मध्यप्रदेश में नहीं है। बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान जो है यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बंगलुरु, और इसी बंगलुरु के समीप में स्थित है बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है कि मध्यप्रदेश का जो राजकीय खेल है वह क्या है। करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह होगा आप लोगों का option number second, mallakhamb. Mallakhamb जो है यह मध्यप्रदेश का राजकीय खेल है, अच्छे से याद रख लेंगे। और साथ ही मलखंब को कब राजकीय खेल घोषित किया गया इसे भी आपको याद रखना है। तो आपको पता होना चाहिए कि मलखंब को वर्ष 2013 में मध्यप्रदेश का राजकीय खेल घोषित किया गया था।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, निम्नांकित में से कौन सा जिला मालवा क्षेत्र में नहीं आता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया इनमें से कौन सा जिला है जो मालवा क्षेत्र में नहीं आता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा जल्दी जल्दी हमें बताएंगे। करेक्ट आंसर होने वाला है option number second Mandla. Mandla जिला जो है यह मालवा क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। मंडला जिला जो है यह जबलपुर संभाग का हिस्सा है जो कि महाकौशल क्षेत्र में आता है। तो आप लोगों से अक्सर यह क्वेश्चन पूछा जाता है, अभी फॉरेस्ट एग्जाम 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था कि जबलपुर किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तब आपका आंसर होगा महाकौशल क्षेत्र के अंतर्गत आता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, भीमबेटका की गुफाएं और आश्रय एक खालिस्तान स्थल हैं। तो दिए गए ऑप्शंस में से आप लोगों को बताना है कि भीमबेटका की गुफाएं और जो आश्रय शैलचित्र हैं इन्हें किसमें शामिल किया गया है। तब आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। भीमबेटका की गुफाएं रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित है। इनकी खोज विष्णु श्रीधर वाकणकर के द्वारा की गई थी। ये क्वेश्चन हाल ही में फॉरेस्ट एग्जाम में पूछा गया था कि भीमबेटकाओं की खोज किसने की थी, तो आंसर होगा विष्णु श्रीधर वाकणकर ने। और इसे किस वर्ष में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया, यह भी आपके फॉरेस्ट जलप्रति एग्जाम में पूछा गया। आंसर होगा वर्ष 2003 में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है कि सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है। राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, होशंगाबाद में। सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है यह होशंगाबाद में स्थित है। काफी अच्छे से आप लोग याद रखेंगे और इसका आंसर आसानी से कर पाएंगे। इस उद्यान में मध्यप्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ भी स्थित है। यदि आप लोगों से पूछा जाए कि मध्यप्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तब आपका आंसर होगा धूपगढ़ में। किस राष्ट्रीय उद्यान में है, तब आपका आंसर होगा सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है अगर आपसे पूछा जाए, तब आपका आंसर होगा 1350 मीटर है। मध्यप्रदेश की सर्वोच्च चोटी की ऊंचाई है 1350 मीटर, जो कि धूपगढ़ है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्यप्रदेश में किस जिले में साक्षरता की दर सबसे ज्यादा है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर क्या होगा तो जल्दी से बता दीजिए। इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर थ्री, जबलपुर। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्यप्रदेश में जो सर्वाधिक साक्षर जिला है वह जबलपुर है। जबलपुर क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा संभाग है। जबलपुर को मध्यप्रदेश की न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यदि आपसे पूछा जाए कि जबलपुर किस नदी के किनारे स्थित है, तब आपका आंसर होगा नर्मदा नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, मालनपुर औद्योगिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमपीएसआई एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है। राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आपका ऑप्शन नंबर चार, भिंड में। मालनपुर औद्योगिक क्षेत्र जो है यह भिंड जिले में स्थित है।
भिंड जिला जो है यह चंबल नदी के किनारे स्थित है और मध्यप्रदेश में जो सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है वह भी भिंड है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है जिला गुना किस नदी से विभाजित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है कि गुना जिला जो है यह किस नदी के द्वारा विभाजित होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, सिंध नदी जो है यह गुना जिले को दो भागों में विभाजित करती है। गुना जिला जो है यह ग्वालियर संभाग के अंतर्गत आता है। गुना जिले में तेजाजी का मेला लगता है। यह क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि तेजाजी का मेला कहाँ लगता है, तब आपका आंसर होगा गुना जिले में लगता है। वर्ष 2003 में गुना से अलग कर अशोकनगर को एक नया जिला बनाया गया था। गुना में प्रसिद्ध बजरंगगढ़ का किला तथा राघोगढ़ का किला भी स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा है मध्यप्रदेश की स्थापना की तिथि क्या है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है कि जो मध्यप्रदेश का स्थापना दिवस है वह किस दिन होता है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री कि ऑप्शन नंबर सेकंड। बताइए जल्दी से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर होगा एक नवंबर। मध्यप्रदेश की जो स्थापना दिवस है वह कब थी, तो मध्यप्रदेश का गठन जो है एक नवंबर 1956 को किया गया था। और मध्यप्रदेश का विभाजन कब किया गया था, तब भी आपका आंसर होगा एक नवंबर 2000 को मध्यप्रदेश का विभाजन कर मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ दो नए राज्य बनाए गए थे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है आप लोगों से सरस्वती और खान किसकी सहायक नदियां हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है सरस्वती और खान किसकी सहायक नदियां हैं। तो राइट आंसर जो होगा वह क्या होने वाला है, राइट आंसर आप लोगों का यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर फोर, क्षिप्रा की सहायक नदियां हैं। सरस्वती और खान जो है यह क्षिप्रा नदी की सहायक नदियां हैं। क्षिप्रा नदी की बात की जाए तो क्षिप्रा नदी कहाँ से निकलती है, तो क्षिप्रा नदी इंदौर जिले की काकरी बर्डी पहाड़ी से निकलती है और यह चंबल में जाकर मिलती है। उज्जैन में प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर क्षिप्रा नदी के किनारे ही स्थित है और जहां पर प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है ताजुल मस्जिद का निर्माण इनके द्वारा शुरू किया गया था। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया कि ताजुल मस्जिद का जो निर्माण है किनके द्वारा शुरू किया गया था। तो करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सुल्तान जहां बेगम के द्वारा। ताजुल मस्जिद भोपाल में स्थित है। यह एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद है और इसका निर्माण जो है सुल्तान जहां बेगम भोपाल की जो नवाब रही हैं इनके द्वारा शुरू किया गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर पूछा गया है रानी दुर्गावती किस प्रदेश से संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है रानी दुर्गावती जो है किस क्षेत्र से संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री जबलपुर।
रानी दुर्गावती जो हैं यह जबलपुर से संबंधित हैं। रानी दुर्गावती चंदेल शासक कीर्ति सिंह की पुत्री थी। तो यह क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है कि यह किसकी पुत्री थी, तो आपका आंसर होगा चंदेल वंश की राजकुमारी थी, चंदेल शासक कीर्ति सिंह की पुत्री थी और इनका विवाह गोंड शासक दलपत शाह के साथ हुआ था। दलपत शाह की मृत्यु के बाद रानी दुर्गावती गढ़ मंडला की महारानी बनी थी और इनका समाधि स्थल जो है वह जबलपुर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है राजा भोज किस राजवंश का हिस्सा थे। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया राजा भोज जो है यह किस राजवंश का हिस्सा थे। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आपका ऑप्शन नंबर थ्री परमार राजवंश। राजा भोज जो है यह परमार राजवंश का हिस्सा थे और परमार वंश की जो राजधानी है वह धार थी। यह आपको काफी अच्छे से याद रखना है। राजा भोज परमार वंश के नवे राजा थे। इन्हीं के नाम पर मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल का नाम रखा गया है। इन्होंने भोजपुर शहर की स्थापना कर वहां पर शिव मंदिर का निर्माण कराया था। राजा भोज ने ही भोपाल स्थित झीलों का निर्माण भी करवाया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है पंसेरी बांध कहाँ स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया पंसेरी बांध जो है ये कहाँ स्थित है, तो राइट आंसर जो होगा वह है आपका ऑप्शन नंबर थ्री ग्वालियर में स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है जिस पहाड़ी पर क्षिप्रा नदी का उद्गम होता है वह कौन सी है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया इनमें से किस पहाड़ी से क्षिप्रा नदी का उद्गम होता है। राइट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड काकरी बर्डी पहाड़ी से। क्षिप्रा नदी इंदौर जिले की काकरी बर्डी पहाड़ी से निकलती है और यह चंबल की सहायक नदी है। उज्जैन में प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर और कालियादेह पैलेस जो है यह क्षिप्रा नदी के तट पर ही स्थित है और जहां पर क्षिप्रा नदी के तट पर प्रत्येक 12 वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। और लास्ट ईयर वर्ष 2016 में लास्ट टाइम कब यहाँ पर कुंभ मेले का आयोजन किया गया था, तो वर्ष 2016 में, यह भी आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है महाजनपद युग में उज्जैन इसकी राजधानी थी। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है कि महाजनपद युग में जो उज्जैन है या किसकी राजधानी थी, तो करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार अवंती की राजधानी थी। महाजनपद युग में उज्जैन जो है यह अवंती की राजधानी थी और यहाँ पर महाराजा विक्रमादित्य का शासन हुआ करता था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है अमरकंटक किस जिले में स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया जो अमरकंटक है यह किस जिले में स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री अनूपपुर जिले में स्थित है। अमरकंटक अनूपपुर जिले में स्थित है। अमरकंटक से मध्यप्रदेश की दो प्रमुख नदियों नर्मदा और सोन नदी का उद्गम होता है। नर्मदा नदी जो है यह पश्चिम दिशा की ओर बहती हुई खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। सोन नदी जो है यह पूर्व दिशा में बहती हुई बिहार में जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है नर्मदा के समांतर बहने वाली नदी है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है नर्मदा के समांतर बहने वाली नदी कौन सी है।
राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, ताप्ती नदी। नर्मदा के समांतर बहने वाली नदी ताप्ती नदी है। ताप्ती नदी का उद्गम बैतूल जिले के मुल्ताई से होता है। यह पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती हुई खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। इसके किनारे स्थित जो दो प्रमुख शहर है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं वह है एक तो बुरहानपुर और दूसरा है सूरत। ठीक है, ये सूरत तो कम पूछा जाता है लेकिन mp gk में बुरहानपुर काफी ज्यादा पूछा जाता है कि बुरहानपुर किस नदी के किनारे स्थित है, तो आपका आंसर होगा ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। बुरहानपुर की सीमा महाराष्ट्र राज्य से लगती है या मध्यप्रदेश का सबसे दक्षिणतम जिला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है प्राचीन शहर उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है कि प्राचीन शहर उज्जैन जो है या किस नदी के तट पर स्थित है। यदि आप वीडियो को काफी ध्यान से सुन रहे हैं और एक हर एक चीज को समझ रहे हैं जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, तो आप इसका आंसर अब तक आसानी से कर पा रहे होंगे। राइट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, छिपरा। प्राचीन शहर उज्जैन जो है यह छिपरा नदी के तट पर स्थित है। उज्जैन को मध्यप्रदेश की धार्मिक नगरी भी कहा जाता है। उज्जैन में काल भैरव मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर, नवग्रह मंदिर, कालिया देह पैलेस, देवी हरसिद्धि का मंदिर, मंगलनाथ मंदिर इत्यादि स्थित हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है भारत भवन इमारत में कितने वर्ग हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है भारत भवन इमारत में कितने वर्ग हैं, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, छह वर्ग हैं। भारत भवन जो है यह भोपाल में स्थित है और इसका डिजाइन जो है चार्ल्स कोरिया के द्वारा तैयार किया गया था। ये दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड अक्सर पूछे जाते हैं कि भारत भवन कहाँ स्थित है, आंसर होगा भोपाल में। डिजाइन किसने तैयार किया था, आंसर होगा चार्ल्स कोरिया ने। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है मध्यप्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड ग्यारह। मध्यप्रदेश में ग्यारह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। मध्यप्रदेश की प्रमुख फसल जो है वह सोयाबीन है, इसलिए मध्यप्रदेश को सोया प्रदेश या सोया स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से बंजर और हलोन नदियां किसके मध्य से बहती हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा है बंजर और हलोन नदियां किसके मध्य से बहती हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यहाँ पर option number fourth sorry Kanha tiger अभ्यारण्य के मध्य से। बंजर और हलोन नदियां जो हैं यह कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से बहती हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना जो है वर्ष 1955 में की गई थी। यह मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर है। और कान्हा जो है यह देश का प्रथम ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसने वर्ष 2017 में अपना शुभंकर भूर सिंह द बारहसिंगा को जारी किया था और जिसका डिजाइन जो है रोहन चक्रवर्ती के द्वारा तैयार किया गया था।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हर क्वेश्चन के साथ जो मैं एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोगों को बता रहा हूं, ये सारे के सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोगों से प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, इसीलिए मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन बता रहा हूं ताकि वीडियो काफी ज्यादा लंबा ना हो। तो आप लोगों को हर एक एक्स्ट्रा फैक्ट को ध्यान से सुनना है। आप अगर नोट करना चाहते हैं तो नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि यह सब आप लोगों से क्वेश्चन बनाकर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, माधव राष्ट्रीय उद्यान में सामान्य रूप से देखा जाने वाला मांसाहारी कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तेंदुआ। माधव राष्ट्रीय उद्यान में सामान्य रूप से देखा जाने वाला मांसाहारी तेंदुआ है। माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है यह शिवपुरी में स्थित है। मध्यप्रदेश में जो सर्वाधिक वन घनत्व है वह किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? अगर आप लोगों से पूछा जाए तब आपका आंसर होगा माधव राष्ट्रीय उद्यान में ही पाया जाता है। स्वतंत्रता से पूर्व माधव राष्ट्रीय उद्यान सिंधिया राजवंश का शिकार स्थल था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, किस वर्ष में सर जॉन मार्शल ने पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना की जो बाद में सांची में वर्तमान स्थल संग्रहालय में परिवर्तित हो गया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वर्ष 1919 में सर जॉन मार्शल ने सांची में पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना की जो वर्तमान स्थल संग्रहालय में परिवर्तित हो गया। सांची स्तूप की खोज जो है यह किसने की थी अगर आप लोगों से पूछा जाए, क्योंकि यह क्वेश्चन पटवारी एग्जाम में पूछा गया है अभी तेईस में, तो आपका आंसर होगा जनरल टेलर ने सांची स्तूप की खोज की थी। और इसका जो छाया चित्र है ये किस पर देखने को मिलता है, ये एमपीएसआई एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है, तो आपका आंसर होगा जो 200 रुपये का नया नोट है उस पर सांची स्तूप का छाया चित्र छापा गया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है, पीर बुधन कौन से महीने में आयोजित किया जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया जो पीर बुधन का मेला है यह किस माह में आयोजित किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, अगस्त और सितंबर माह में। पीर बुधन का जो मेला है अगस्त और सितंबर माह में आयोजित किया जाता है। ठीक है, यह आपको काफी अच्छे से याद रखना है। ये आमतौर पर सावन के महीने में, सावन के महीने अगस्त में सावन आ जाता है, तो सावन के महीने के आसपास या उसके अवसर पर ही शिवपुरी जिले में, शिवपुरी जिले में पीर बुधन मेले का आयोजन किया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित संगीत वाद्य यंत्रों में से कौन सा अब्दुल लतीफ खान से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया इनमें से कौन सा वाद्य यंत्र है जो अब्दुल लतीफ खान से संबंधित है। राइट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, सारंगी जो है यह अब्दुल लतीफ खान से संबंधित वाद्य यंत्र है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, निम्न में से कौन सा मध्यप्रदेश के लोक गायन का एक प्रतिस्पर्धात्मक रूप है? तो करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, कलगी तुर्रा। कलगी तुर्रा जो है यह मध्यप्रदेश के लोक गायन का एक प्रतिस्पर्धात्मक रूप है। निमाड़ क्षेत्र में कलगी तुर्रा एक प्रतिस्पर्धात्मक रूप है। ठीक है, काफी अच्छे से याद रखना है कि इसका प्रचलन कहाँ से कहाँ तक है, तो आपका आंसर होगा निमाड़ से मालवा तक गाया जाने वाला कलगी तुर्रा एक प्रतिस्पर्धात्मक गायन है, लोक गायन है, जिसमें भगवान शिव की आराधना की जाती है। ठीक है, यह भी याद रखना है कि इस गायन में किसकी आराधना की जाती है, तो भगवान शिव की आराधना की जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, निम्नलिखित नदियों में से क्षिप्रा नदी किस नदी से मिलती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया जो क्षिप्रा है यह किससे मिलती है या किसकी सहायक नदी है, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार, चंबल की सहायक नदी है। क्षिप्रा नदी जो है यह मैंने बता दिया आपको कहाँ से निकलती है, इंदौर के निकट काकरी बर्डी पहाड़ी से निकलती है और यह चंबल की सहायक नदी है। अब चंबल की बात की जाए तो चंबल नदी जो है यह इंदौर के महू के निकट जानापाव पहाड़ी से निकलती है और यह मध्यप्रदेश की दूसरी सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई 965 किलोमीटर है और चंबल जो है यह यमुना की सहायक नदी है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित जिलों में से किसका पुराना नाम ईसागढ़ था? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया इनमें से किसका पुराना नाम ईसागढ़ था, तो करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, गुना। गुना का पुराना नाम जो है यह ईसागढ़ था। और गुना के मध्य से कौन सी नदी प्रवाहित होती है, अगर आपसे पूछा जाए, अभी हमने पढ़ा था कि सिंध नदी प्रवाहित होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है कि मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, एम हिदायतुल्ला जो है यह मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। मध्यप्रदेश का उच्च न्यायालय जबलपुर में स्थित है तथा इसकी दो शाखाएं जो हैं, जो जिन्हें हम खंडपीठ भी कह सकते हैं, तो इसकी दो खंडपीठें, पहला इंदौर और दूसरा ग्वालियर में स्थित है। जबलपुर को मध्यप्रदेश की न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा है, ब्रिटिश भारत की मालवा एजेंसी का मध्य भारत में कब विलय हुआ? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है कि मालवा एजेंसी को मध्य भारत में कब शामिल किया गया था। तो राइट आंसर जो होगा वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश भारत की मालवा एजेंसी को मध्य भारत में शामिल किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो फटाफट वीडियो को लाइक करें। जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन भी जरूर दबा लीजिए MP police constable, SI और एमपी गवर्नमेंट की किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन पाने के लिए। और आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट भी जरूर चेक करें, जहां पर हमने आप लोगों की आने वाले MP police कांस्टेबल एग्जाम के लिए एक अलग से पीडी प्लेलिस्ट बना दी है, जिसमें आप लोगों को सारे प्रैक्टिस सेट, mp gk के टेस्ट और SCIENCE के प्रैक्टिस सेट सभी कुछ देखने को मिलेगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले एग्जाम में आप लोग भी सिलेक्शन ले पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है बत्तीसी बाउली कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो है वह है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, चंदेरी में। बत्तीसी बाउली जो है यह चंदेरी में स्थित है। चंदेरी मध्यप्रदेश के अशोकनगर जिले में स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है मध्यप्रदेश में नर्मदा घाटी की औसत ऊंचाई क्या है? आप लोगों से पूछा गया कि मध्यप्रदेश में जो नर्मदा घाटी है इसकी औसत ऊंचाई क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, MSL से 300 मीटर ऊपर, अर्थात समुद्र तल से 300 मीटर ऊंचाई पर नर्मदा घाटी की ऊंचाई है। यह आपको काफी अच्छे से याद रखना है। MSL का मीन्स क्या होता है अगर आपसे पूछा जाए तो इसका मीन होता है मीन सी लेवल, अर्थात समुद्र तल से ऊंचाई। तो नर्मदा घाटी की औसत ऊंचाई समुद्र तल से कितनी है? तो आपका आंसर होगा 300 मीटर ऊंची है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है मध्यप्रदेश में किस प्रकार की लकड़ी का उत्पादन किया जाता है जिसकी बनावट, रंग और गुणों के लिए वह दुनिया भर में प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, सागौन। मध्यप्रदेश में सागौन की लकड़ी का उत्पादन किया जाता है जो कि अपनी बनावट, रंग और गुणों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। मध्यप्रदेश के वनों में सर्वाधिक वृक्ष जो है यह सागौन के ही पाए जाते हैं और मध्यप्रदेश का वन क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में प्रथम स्थान है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है ओलिकर शासक यशोधर्मा किस शताब्दी से संबंधित थे? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसका राइट आंसर आपको बताना है कि यशोधर्मा का संबंध किस शताब्दी से है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, छठवीं शताब्दी से। ओलिकर शासक यशोधर्मा जो हैं यह छठवीं शताब्दी से संबंधित है। यशोधर्मा ने मिहिरकुल को पराजित किया था और मालवा को जो मालवा नाम देने का श्रेय है यह ओलिकर वंश को ही जाता है। ओलिकर वंश की राजधानी दसपुर वर्तमान मंदसौर थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है कौन सा धर्म बाघ की गुफाओं से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया इनमें से कौन सा धर्म है जो बाघ की गुफाओं से संबंधित है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, बौद्ध धर्म जो है यह बाघ की गुफाओं से संबंधित है। बाघ की गुफाएं धार जिले में बाघिन नदी के तट पर स्थित है। तो यह क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, हाल ही में फॉरेस्ट एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि बाघ की गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित है। तो आंसर होगा बाघिन नदी के तट पर स्थित है। किस जिले में है? धार जिले में।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों आप लोगों से पूछा जा रहा है, खालिस्तान के चमड़े के खिलौने जीआई टैग हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया इनमें से कहाँ के चमड़ों के खिलौनों को जीआई टैग प्राप्त है। राइट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इंदौर के चमड़े के खिलौनों को जीआई टैग प्राप्त है। इंदौर को मध्यप्रदेश की व्यावसायिक और खेल राजधानी भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कांच मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इंदौर। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कांच मंदिर जो है यह इंदौर में स्थित है। काफी अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, रानी दुर्गावती किस वंश की राजकुमारी थी? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर जो होगा वह क्या होगा? करेक्ट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर सेकंड, चंदेल वंश की राजकुमारी थी। रानी दुर्गावती जो है यह चंदेल वंश के शासक कीर्ति सिंह की पुत्री थी और इनका विवाह गढ़मंडला के, या हम कह सकते हैं गढ़कटंगा के शासक दलपत शाह के साथ हुआ था। दलपत शाह की मृत्यु के बाद रानी दुर्गावती गढ़मंडला की शासिका बनी थी और इनका समाधि स्थल जो है वह जबलपुर में स्थित है। और यदि आप लोगों से पूछा जाए कि ये जो प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कांच मंदिर है इंदौर में, यह किस धर्म से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा यह भगवान शांतिनाथ को समर्पित एक जैन मंदिर है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है, बरमान का मेला कितने दिनों तक चलता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया जो बरमान का मेला है यह कितने दिनों तक चलता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, तेरह दिनों तक। बरमान का मेला जो है यह नरसिंहपुर जिले में मकर संक्रांति के अवसर पर लगता है और तेरह दिनों तक चलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है, मध्यप्रदेश में मंडी बोर्ड के कितने क्षेत्रीय कार्यालय हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, सात क्षेत्रीय कार्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर पूछा गया है, जनगणना 2011 के अनुसार मध्यप्रदेश में कितने संभाग हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, दस। जनगणना 2011 के अनुसार मध्यप्रदेश में 10 संभाग है और वर्तमान समय की बात की जाए तो वर्तमान समय में भी मध्यप्रदेश में 10 संभाग और बावन जिले हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का जो सबसे बड़ा संभाग है वह जबलपुर है और जो सबसे छोटा संभाग है वह शहडोल है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा और सबसे छोटा जिला नवनिर्मित गठित जिला निवाड़ी है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा है, मध्यप्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? मध्यप्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, गिरीश गौतम जो हैं या मध्यप्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष हैं। यह क्वेश्चन भी काफी अच्छे से याद रखना है। हाल ही में पटवारी एग्जाम, आबकारी एग्जाम और फॉरेस्ट तीनों ही एग्जाम जो 2023 में कंडक्ट कराएंगे सभी में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों से एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा।
तो ये थे आज के हमारे टॉप 50 क्वेश्चन जो कि मैं आप लोगों के लिए लेकर आया था और ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, नोट कर लीजिए। साथ ही मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए क्विज भी रखी है जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है मालवा के प्रथम मराठा सूबेदार के नाम से किसे जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। और इस क्वेश्चन के बारे में जितनी भी डिटेल यहाँ पर जो व्यक्ति हैं इनके बारे में जितनी भी डिटेल आपको पता हो वह सब भी आप लोग हमें कमेंट करके बताएं, क्योंकि जितनी ज़्यादा डिटेल्स आप टाइप कर देते हैं वह आप याद रख लेते हैं। तो फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों को जितनी भी पीडीएफ दिखाई गई थी उन सभी पीडीएफ को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कर कर भी हमसे आसानी से यह सारी पीडीएफ ले सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले MP police कांस्टेबल और एसआई जैसे एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन आसानी से हो पाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद दोस्तों।